घर में पनीर चिल्ली बनाना है, वो भी एकदम रेस्टोरेंट या ढाबा स्टाइल में, ऊपर से क्रंची, अंदर सॉफ्ट सॉफ्ट, एकदम रसदार भी चाहिए, सिखा दूँगा। लेकिन उसके लिए आपको करना होगा दो काम। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मार्केट से फटाफट जाके पनीर ले आइए। इसे बनाने के लिए हम लोग लिया है सबसे पहले 400 ग्राम पनीर। पनीर को इस टाइप से रैंडमली थोड़ा बड़े बड़े पीसेस में काट लेंगे और इसे छोड़ देंगे मरने के लिए, अर्थात इसका इसको पानी के अंदर डुबा देंगे और पानी को रख देंगे गैस के ऊपर ताकि थोड़ा सा बॉयल हो जाए। लेकिन उसके लिए पहले हमको नमक डालना होगा। नमक डालने के बाद जब ये बॉयल हो जाएगा, एक से डेढ़ मिनट के बाद, ज्यादा बॉयल नहीं करना है, जब बुलबुले आ जाएगा तो उसको बंद करके हम लोग पनीर के पीसेस को निकाल लेंगे पानी से और इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर नहीं है कोई बात नहीं, आप इसमें आरारोट मिला सकते हैं, वो भी नहीं है कोई बात नहीं, थोड़ा सा मैदा मिला दीजिए। और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी मात्रा में हल्दी, थोड़ा सा नमक। हल्दी नमक मिलाने के बाद कोई कंजूसी नहीं है, आराम से मिलाएँगे थोड़ा सा मेहनत से, ताकि दोनों ओर एक अच्छी सी लेयर बन जाए। और डेढ़ दो मिनट या तीन मिनट ज्यादा भी लग सकता है आपको। इस तरह से जब पूरी तरह से लेयर बन जाए, इसको हम लोग रख देंगे थोड़ा सा एब्जॉर्ब होने के लिए। उस तब इसके बाद ले लेंगे एक पहाड़ जैसा बड़ा शिमला मिर्च। बीज से काटने के बाद बीज को निकाल फेंकेंगे बाहर। उसके बाद किसी भी शेप में जहाँ मन तहां चाकू चला के इसको काट लेंगे और रख देंगे साइड में। उसके बाद ले लेंगे चार बड़े बड़े आकार का प्याज, बीच से काटेंगे, फिर बीच से काटेंगे, मतलब चार पीस में काटेंगे। उसके बाद स्लाइसेस को इसका निकाल लेंगे अलग अलग करके, थोड़ा सा मेहनत लगेगा लेकिन उसके बाद हमको चाहिए थोड़ी सी मात्रा में लहसुन, थोड़ा सा अदरक एकदम बारीकी से काट लेंगे और इसको कर देंगे साइड। इसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे एक बड़का सा टमाटर बीच में चीरते हुए और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हरी मिर्च और इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसको साइड में रखने के बाद फ्राई पैन गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। गर्म होने के बाद डाल देंगे एक चम्मच तेल और उसके बाद जो हम लोग का रेडी पनीर है उसको एक एक करके आराम आराम से पनीर को इसमें डाल देंगे और इंतजार करेंगे एक से डेढ़ मिनट। एक से डेढ़ मिनट के इंतजार के बाद हम लोग का एक साइड पनीर बिल्कुल पक चुका होगा। बिना देरी के हुए दोबारा इसको पलट देंगे अगले साइड की ओर ताकि फिर से दोनों तरफ से पक जाए। देखिए कितना सुंदर बिना पानी छोड़े हुए। अगर आप पनीर को बॉयल नहीं करते हैं तो यह बहुत सारा पानी छोड़ देता है और टेस्ट बिल्कुल खराब हो जाता है। देख सकते हैं कितना सुंदर बर लग रहा है पनीर, ऊपर से क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट वाला। सारा पनीर को बाहर से हम लोग निकाल लेंगे फ्राई पैन से और रख देंगे अलग साइड में और हम लोग चेक कर लेंगे पनीर कैसा है। अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट लग रहा है, हम लोग का पनीर जो है बिल्कुल रेडी है। इसके बाद उसी कढ़ाई में डाल देंगे फिर से एक चम्मच तेल। जब तेल पूरी तरह से गर्म हो जाए तो हम लोग इसमें मिला देंगे हम लोग का अदरक और लहसुन वाला cut piece. Cut piece add करने के बाद 30-35 सेकंड में थोड़ा सा ब्राउनिश कलर का हो जाएगा। उसके बाद हम लोग डाल देंगे एक चुटकी भर खड़ा मसाला जीरा। सिर्फ जीरा इसमें ऐड करना है, आप चाहे तो तेज पत्ता भी अलग से ऐड कर सकते हैं, हम लोग इसमें यूज नहीं किए हैं। उसके बाद हम लोग ऐड कर देंगे फिर से हम लोग का प्याज और शिमला मिर्च का कटा हुआ पीस। कटा हुआ पीस को ऐड करने के बाद इसे अच्छे से चला लेंगे। इसे छोड़ना नहीं है, आराम से चलाते रहना है। लगभग ढाई से तीन मिनट का इंतजार के बाद हम लोग का जो ये जो है लगभग नर्म हो चुका होगा, मतलब जो हार्डनेस है शिमला मिर्च के अंदर वो थोड़ा सा सॉफ्टनेस में चेंज हो चुका होगा।
इसके बाद हम लोग डाल देंगे हम लोग का जो ग्रेवी पहले से रेडी है, उस ग्रेवी को, और ग्रेवी को ऐड करने के बाद हम लोग डाल देंगे थोड़ा सा नमक और इसे फिर से हल्के हाथ से चला लेंगे। लगभग लगभग एक डेढ़ मिनट के बाद जो ग्रेवी है, मतलब जो टमाटर है, वो तो हम लोग का लगभग थोड़ा सा पक चुका होगा और इसमें हम लोग ऐड कर देंगे थोड़ा सा मसाला। मसाला में आपको ऐड करना है जीरा का पाउडर और इसमें गोल मिर्च का पाउडर। उसके साथ हम लोग डाल देंगे पनीर, जो पनीर हम लोग पहले से फ्राई करके रखे हुए थे। उसके बाद हम लोग डाल
डाल देंगे इसमें थोड़ा सा चिल्ली सॉस। चिल्ली सॉस बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और उसके साथ डाल देंगे फिर से Tomato Ketchup. Tomato Ketchup डालने के बाद इसको हल्के हाथों से चलाएँगे। लगभग लगभग ढाई से तीन मिनट के लंबे इंतज़ार के बाद हमारा पनीर चिल्ली जो है अब सेंट छोड़ने लगेगा, पूरा रूम जो है खुशबू से महक चुका होगा और आपका जीभ जो है तरस क्या होगा इसे खाने के लिए। तो इस तरह से हम लोग का पनीर चिल्ली जो है लगभग रेडी हो चुका है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और अगर घर में आप बनाते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपको पनीर चिल्ली कैसा लगा और वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank.